राम मंदिर की मांग को लेकर के शिवसेना की तरफ से संसद परिसर में इस वक्त धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि शिवसेना के जो सांसद हैं वो हाथों में इस समय पंपलेट लेकर के ये मांग कर रहे हैं कि राम मंदिर बनना चाहिए। इस पंपलेट में साफ तौर पर ये लिखा हुआ है कि हर हिंदू की यही पुकार, पहले मंदिर फिर सरकार। शिवसेना लगातार राम मंदिर को लेकर के मांग करती रही है। शिवसेना के जो प्रमुख हैं उन्होंने पच्चीस नवंबर को अयोध्या में जाकर के वहां पर लोगों को संबोधित किया था और ये कहा था कि टेंट में जो राम मंदिर इस समय है वो नहीं रहना चाहिए। शिवसेना के सांसद यहां पर मौजूद हैं, संजय राउत जी भी हमारे साथ हैं। संजय राउत जी, आपकी जो मांग है उस मांग को लेकर के लगातार सरकार में आप साथ में हैं, क्या बड़ी मांग आप रख रहे हैं?
यही तो सबसे बड़ी मांग है ना। हमने कोई पॉलिटिकल मांग नहीं की है। जो वचन हमने दिया है अब तक उसकी आप पूर्तता करने की हमारी मांग है। हम है, योगी जी है, मोदी जी है, हम सब सरकार में है और श्री राम तंबू में है। तंबू से कब बाहर निकालोगे? ये जनता की पुकार है, ये कोई राजनीतिक हमारी मांग नहीं है, ये देश की पुकार है।
तो जन तंबू से निकालने के लिए क्या सरकार को करना चाहिए?
गवर्नमेंट को बिल लाना चाहिए, मंदिर बनाओ, गवर्नमेंट बिल लेके आइए, अध्यादेश लाइए, उसमें क्या है? ये मांग आर एस एस की है, ये मांग विश्व हिंदू परिषद की है, ये मांग शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे की है। हम सब एक है।
इस बार जिस तरीके से सॉफ्ट हिंदुत्व का मुद्दा लेकर के कांग्रेस गई, कांग्रेस सॉफ्ट हिंदुत्व का, उसमें उसकी जीत।
मैं राहुल गांधी जी को आह्वान करता हूँ, राम मंदिर के मामले में वो भी हमें हमारे साथ खड़े हो जाए।
राहुल गांधी से क्या आप बातचीत करेंगे?
बात बातचीत के बाद आगे मैं आह्वान करता हूँ पार्टी की तरफ से, सभी की तरफ से, राम मंदिर ये राष्ट्र की अस्मिता का मुद्दा है।
फोन आ रहा है बार बार।
ये बाबर कोई हमारी अस्मिता नहीं है, राम मंदिर हमारी अस्मिता है। तो राहुल गांधी ने हमारे साथ राम मंदिर के मांग के साथ हमें समर्थन देना चाहिए।
लोकसभा राज्यसभा में आपके इक्कीस सांसद हैं, क्या इस मुद्दे को आप दोनों सदनों में लेकर के आ रहे हैं?
यही तो चल रहा है। अभी हमारे आनंदराव अडसूळ जी ने लोकसभा में उठाएंगे, एडजॉर्नमेंट मोशन भी दिया है, करेंगे।
मैडम क्या कर रहे हो मैडम?
आप और सरकार से किस तरीके की मांग कर रहे हो, क्योंकि अभी इस पर सरकार की तरफ से कोई बयान नहीं दिया गया है।
हम यही तो देख रहा हूँ देख रहा हूँ कि पहली बात ऐसे कि हमने वचन दिया ना, इंडिया ने वचन दिया कि नहीं चुनाव के पूर्व कि राम मंदिर में अयोध्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण करेंगे। अब उस वचन को प्रतिबद्ध रहो और काम करो। इसके लिए जो कानून आवश्यकता है वो नहीं ला रहे, उसके लिए ऑर्डिनेंस लाने की आवश्यकता है वो नहीं कर रहे हो, तो इसकी इसीलिए हम आज प्रदर्शन कर रहे हैं। और हमने आज वो वहाँ मोशन भी लाया हुआ है पार्लियामेंट में और उसके लिए मांग कर रहे हैं कि जल्द से जल्द कानून बनाए।
बिल्कुल, तो ये जो सांसद हैं शिवसेना के ये सारे लोग यहाँ पर मौजूद हैं और आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इनके हाथों में पंपलेट है और इस पंपलेट में ये लगातार मांग की जा रही है कि मंदिर बनाया जाना चाहिए। राम मंदिर की मांग को लेकर के लगातार शिवसेना अलग अलग जगहों पर प्रदर्शन करती रही है। आज संसद परिसर के अंदर जिस तरीके से प्रदर्शन चल रहा है, वैसे में सरकार में रहते हुए शिवसेना जो है वो ये कोशिश कर रही है कि लगातार उसके जो सांसद हैं वो इस मुद्दे को बड़े स्तर पर दोनों सदनों में उठाएं। संजय राउत ने आज तक से बातचीत में कहा कि राज्यसभा और लोकसभा में इस मुद्दे को उठाया जाएगा और सरकार इस पर कानून लेकर के जल्द से जल्द आए।
दिल्ली तक के वीडियोस को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।